विधानसभा चुनाव की घोषणा के बाद लगातार चर्चाएं चल रही हैं टिकट वितरण को लेकर। भाजपा या कांग्रेस दोनों की बात कर लें तो फिलहाल दोनों में यही दुविधा है कि किसको टिकट दी जाए। दोनों के पास इस बार टिकटार्थियों की लंबी लाइन है और आम लोगों के बीच भी यही चर्चा का विषय बना हुआ है। हम भी इसी विषय पर बात करेंगे। हमारे साथ चर्चा में जुड़ चुके एनजेपी के प्रधान संपादक mahesh kumar vaid और मैं हूं आपके साथ कोमल राव। आज हम पूरे हरियाणा की बात नहीं करेंगे बल्कि हरियाणा की रेवाड़ी जिले की तीन विधानसभा सीटों की बात करेंगे, रेवाड़ी, बावल और कोसली। इनमें जानते हैं कि भाजपा के कौन से संभावित उम्मीदवार हो सकते हैं और कांग्रेस के कौन से संभावित उम्मीदवार हो सकते हैं। सर, रेवाड़ी से शुरुआत करते हैं। अगर रेवाड़ी में देखें तो भाजपा के संभावित उम्मीदवार कौन से हो सकते हैं भाजपा के?
कोमल, जो आपका सवाल है उस सवाल का जवाब जानने से पहले अहिरवाल की राजनीति को समझने का प्रयास करें। रेवाड़ी जिले की जो तीनों विधानसभा सीटें हैं उसमें तीनों में ही कहीं ना कहीं राव इंद्रजीत की भूमिका है। केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह को भारतीय जनता पार्टी इन तीनों सीटों पर फ्री हैंड दे सकती है, जैसी मेरी जानकारी है। तो भारतीय जनता पार्टी की टिकटों की बात करें तो पहले आप रेवाड़ी की बात जानना चाह रही हैं।
जी, रेवाड़ी में
तो रेवाड़ी में मेरे किसी, मेरे हिसाब से राव इंद्रजीत सिंह चाहते हैं कि मंजू यादव को टिकट दी जाए।
सुनील मूसेपुर की वाइफ।
हाँ हाँ, सुनील मुसेपुर की वाइफ है। पिछली बार सुनील मुसेपुर ने चुनाव लड़ा था, मामूली अंतर से हार गए थे। इस बार उन्होंने मंजू यादव का नाम प्रस्तावित किया है।
सुनने में तो ऐसा भी आ रहा है और खबरों में भी चल रहा है कि राव ने इस बार सिर्फ एक ही सीट से टिकट की डिमांड करी है, वो है मंजू यादव का नाम, कि मुझे मेरे खाते में तो सिर्फ ये एक नाम दे दो।
हाँ, इस पे भी मैं आपको जवाब दूंगा, ये बिल्कुल आपकी सही बात है, ऐसा हम भी सुन रहे हैं। लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी में जो मैं बता रहा हूँ राव और एंटी राव की राजनीति, अगर राव इंद्रजीत सिंह के कहने पर भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दी तो मंजू यादव को टिकट मिल जाएगी। अगर ये टिकट एंटी राव इंद्रजीत खेमे को देने की कोशिश की गई तो फिर रणधीर सिंह कापड़ीवास भी रेस में है, और रणधीर सिंह कापड़ीवास को उम्रदराज माना गया तो फिर मुकेश कापड़ीवास भी रेस में है। तो ये मेरा मानना है भारतीय जनता पार्टी की जो है।
एक नाम अरविंद यादव कैडर के पुराने नेता हैं, पार्टी से भी काफ़ी लंबे समय से जुड़े हुए हैं, उनकी भी तैयारी तो पिछले कुछ दिनों से ऐसी है कि टिकट पक्की है, नाम तो उनका भी लिया जा रहा है काफ़ी लगातार।
देखो, हम भी सुन रहे हैं, 2014 में भी हम सुन रहे थे, 2019 में भी हम सुन रहे थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सोचती है कि जो कैडर का आदमी है वो बगावत नहीं करेगा, कहीं नहीं भागेगा। तो पार्टी की पहली कोशिश ये होगी कि जो लोकसभा में 50-50 का मैच हुआ है उससे पार्टी खुद को बहुत मजबूत स्थिति में नहीं मान रही है। पार्टी फूंक फूंक कर कदम रख रही है। पार्टी का ये मानना है अरविंद यादव जैसा चेहरा वो कहीं भाग कर नहीं जाएगा, वो उनका अपना ही रहेगा।
तो अरविंद यादव के मामले में पार्टी शायद टिकट का फैसला ले भी सकती है, ऐसा नहीं है कि मैं उनको आउट ऑफ रेस कर रहा हूँ, क्योंकि वो पार्टी के सबसे पुराने जो कार्यकर्ता हैं उनमें से एक है जो है।
हम्म। जी।
तो अरविंद यादव को भी आप रेस में कह सकती हो, तो आप ये कह सकती हो। वैसे तो रेस में बहुत सारे चेहरे थे, लेकिन सबको धीरे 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 आउट ऑफ रेस कर दिया गया। सतीश खोला का नाम भी अभी चल रहा था, थोड़े दिन पहले तक जो चल रहा था, और अब मुझे लगता है कि शायद उस पर विराम लग चुका है।
जी। चला था। हम्म।
लेकिन सतीश खोला से बात करेंगे तो वो तो पूरी तरह आसान्वित है। तो भारतीय जनता पार्टी की बात हम कर रहे थे, तो भारतीय जनता पार्टी में पहला नाम मंजू यादव का, और अगर राव इंद्रजीत सिंह की बात नहीं सुनी गई तो दूसरा नाम रणधीर सिंह कापड़ीवास, मुकेश कापड़ीवास, इस इस परिवार से हो सकता है, कापड़ीवास परिवार से हो सकता है, और उसमें एक अरविंद यादव का नाम भी हो सकता है।
हम्म। जी।
ये भारतीय जनता पार्टी में रेवाड़ी का सीन है अभी तक।
अभी हम बात कर रहे थे कि राव साहब ने सुनील मुसेपुर की वाइफ का नाम आगे किया है, तो इस बार सुनील मुसेपुर का नाम आगे क्यों नहीं किया? पिछली बार तो वही चुनाव लड़े थे, इस बार भी उनके नाम पे तो टिकट ली जा सकती थी।
कोमल, सुनील मुसेपुर के नाम को लेकर के कुछ आपत्ति आ सकती थी, ऐसा राव इंद्रजीत को शायद कोई आशंका थी, इसलिए वह विकल्प लेकर चले थे अपने मन में, ऐसा मेरा मानना है। आ, ये था कि एक पार्टी इस बार महिलाओं को ज़्यादा प्रतिनिधित्व देगी, ये भी एक बात थी। तो उनका ये मानना था कि जो एक नाम प्रस्तावित कर दिया जाए, अगर सुनील मुसेपुर के नाम पर कोई विरोध हुआ तो मंजू यादव का नाम सामने कर देंगे, तो राव साहब ने वही किया है।
हम्म।
अब पार्टी को फैसला लेना है, राव साहब को जो कितना जो इस मामले में जो वेटेज मिलेगा जो ये देखना है।
जी। अगर हम रेवाड़ी में कांग्रेस की बात करते हैं तो यहाँ से तो chiranjeev rao लगभग तय नाम है, उनके अलावा पार्टी के पास दूसरा ना नाम है फिलहाल, ना शायद विचार करेगी। आप क्या कहेंगे?
मैं, मैं सहमत हूँ, chiranjeev rao ही कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे, ऐसा मेरा मानना है।
हम्म।
हालांकि टिकट वितरण से पहले शत प्रतिशत कुछ भी नहीं कहा जा सकता, 99% कहा जा सकता है, लेकिन चिरंजीवी के मामले में हम कह सकते हैं कि वो शत प्रतिशत ये लगभग तय नाम है, chiranjeev rao कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे, ये लगभग तय नाम है।
जी। हम्म। लगभग तय नाम। अगर हम बावल की बात करते हैं तो बावल में भाजपा के चेहरे कौन होंगे? जैसा सुनने में आ रहा है तो कहा जा रहा है कि लगभग डॉक्टर banwari lal का नाम तय है, मौजूदा विधायक भी हैं और उनके नाम पर शायद राव साहब भी आपत्ति ना जताएं। आपको क्या लगता है भाजपा की बावल में कौन उम्मीदवार हो सकते हैं?
देखो, मैं आपको बता चुका कोमल कि बावल में, बावल, रेवाड़ी और कोसली में राव इंद्रजीत सिंह को तवज्जो मिलेगी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से।
हम्म। जी।
हालात एकदम विपरीत हुए तब जाकर के कोई दूसरी बात होगी, नहीं तो जो है डॉक्टर banwari lal भाजपा की तरफ से भी हैं और राव इंद्रजीत भी उनको समर्थन दे सकते हैं, अपना आशीर्वाद दे सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
लेकिन अगर ये माना गया कि सर्वे में उनका जो कमज़ोर प्रदर्शन आ रहा है, तो भी पार्टी फैसला लेने की बजाय राव इंद्रजीत के पाले में गेंद डालेगी, वो चाहे जिसको लड़ा ले।
हम्म, हम्म।
तो बावल के टिकट को आप ये मान सकते हो, मेरे हिसाब से पहला नाम डॉक्टर banwari lal का ही है, और अगर बदलेंगे तो फिर राव इंद्रजीत ही बदलेंगे।
हम्म।
उनमें वो राव इंद्रजीत किसको लाते हैं ये उन पर निर्भर है, क्योंकि लंबी सूची है उनके, उनके पास लंबी सूची है, वो किसको जो बावल के मैदान में उतारेंगे वही जाने।
जी।
तो अभी हम जो बावल में बात करें, जो मैं कह रहा था कि मजबूत प्रत्याशी की, तो जो अभी भाजपा के पास बावल में जितने चेहरे हैं उनमें डॉक्टर banwari lal सबसे मजबूत है।
जी। हम्म।
मैं चुनाव की मजबूती की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि कांग्रेस भी बावल में काफ़ी मजबूत अब नजर आने लगी है, तो मुकाबला होगा वहां पर।
हम्म, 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 हम्म।
लेकिन मुकाबला अगर कांग्रेस से कोई कर सकता है तो इस समय भारतीय जनता पार्टी के हिसाब से डॉक्टर banwari lal ही। इसलिए बावल में मैं एक ही नाम डॉक्टर banwari lal का बता रहा हूँ, और दूसरे नाम की अगर हम बात करें तो राव इंद्रजीत जिसे चाहें आप ये कह सकती हैं। जो अगर इन नामों के अलावा बदलाव किया गया तो एक चौंकाने वाला नाम इंजीनियर कृष्ण कुमार का और भरत सिंह हरचंदपुर का हो सकता है।
अगर हम कांग्रेस की बात करते हैं तो कांग्रेस के पास काफ़ी लंबी सूची है टिकटार्थियों की बावल से। आपको क्या लगता है किस पर दाव खेलेगी कांग्रेस बावल में?
कोमल, आपने अगर बावल की राजनीति को नज़दीक से देखा हो तो लोकसभा चुनाव से पहले थोड़ा सा और एक साल पहले चले जाएं तो एक साल पहले से जो दौर था उसमें केवल डॉक्टर रंगा नजर आते थे, डॉक्टर रंगा अकेले घूम रहे थे।
हम्म।
फिर दौर शुरू हुआ नीलम भगवाड़िया का। नीलम भगवाड़िया ने एक अलग स्टेप उठाया, वो डोर टू डोर, बिना किसी प्रचार के ताम झाम के वो घर घर जाना शुरू कर दिया।
हम्म।
एक गांव पकड़ा, उसके गांव में घर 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 पहुंची, अपनी बात कही, अपना निवेदन किया।
हम्म।
तो नीलम भगवाड़िया भी एकदम इतनी मजबूती के साथ अपना जगह बनाने में कामयाब रही जितना डॉक्टर रंगा का था।
जी।
तो दो हो गए, डॉक्टर रंगा और नीलम भगवाड़िया।
हम्म।
नीलम भगवाड़िया अचानक उभर करके तेजी से इस तरह आई कि नंबर वन की रेस में आ गई।
जी।
लेकिन उसके साथ ही फिर हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे लोकसभा का रिजल्ट आया और कांग्रेस की स्थिति मजबूत दिखाई देने लगी तो बावल में बाढ़ आ गई। जो है टीकाराम जूली के भाई जो नेता प्रतिपक्ष है राजस्थान में, उनके भाई मुकेश जूली बावल में सक्रिय हो गए, एक नाम उनका जुड़ गया।
जी। हम्म।
एचपीएससी के मेंबर जो डॉक्टर पवन कुमार हैं वो यहीं पर आ गए बावल में, उन दोनों को भी अब मजबूत उम्मीदवार माना जा रहा है।
पिछले कुछ दिनों से मुकेश जूली का नाम भी चल रहा है, उनका ज़्यादा चल रहा है।
हाँ हाँ चल हाँ नाम चल रहा है जो मुकेश जूली का भी चल रहा है। एक आपने एक और भी नाम सुन रहे हैं, टीना करमबीर का भी सुन रहे हैं आप। इस तरह जो बावल में तो और भी बहुत सारे हैं।
नाम तो आपने कई बता दिए, हमें गिने चुने नाम बताइए।
और कांग्रेस में कांग्रेस में देखें तो अभी जो पुराने चेहरों में जो लंबे समय से सक्रिय हो गए थे उनमें एक नाम बावल में रमेश ठेकेदार का चल रहा है। और इस तरह हम सूची देखेंगे तो बहुत लंबी है। लेकिन जब गंभीर उम्मीदवारों की बात करें तो इस समय हम कह सकते हैं कि जो नीलम भगवाड़िया है, डॉक्टर ml ranga है, डॉक्टर पवन कुमार है, मुकेश जूली है, इनके बीच में कहीं टिकट जा सकती है। एक हम बात करें तो कांग्रेस किसी एक पूर्व आईएएस अधिकारी को भी चुनाव मैदान में उतार सकती है।
आ, पता नहीं उनसे उनका कांग्रेस की बातचीत हुई या नहीं, लेकिन सुनने में आ रहा था कि कोई पूर्व आईएएस अधिकारी भी बावल से उतार सकते हैं। कांग्रेस की टिकट को लेकर के अभी बावल में असमंजस की स्थिति है, अभी नेताओं के बीच भी एकता नहीं बनी है और कुमारी सैलजा और भूपेंद्र सिंह हुड्डा दोनों ही चाहेंगे बावल में जो उनके चहेते को टिकट मिले या किसी एक नाम पर सहमति हो जाए उनके बीच, ऐसा चाहेंगे जो है।
अब बात करते हैं कोसली की। कोसली में भाजपा की टिकट किसके हिस्से जाएगी? वहां से मौजूदा विधायक वैसे तो लक्ष्मण यादव है, उन्हीं के नाम पर विचार होगा या कोई दूसरा ही चेहरा होगा भाजपा का?
कोमल, कोसली के बारे में इस बार ये है कि पार्टी बदलाव कर सकती है। लक्ष्मण यादव पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वहां भी सेम स्थिति है।
जी,
राव इंद्रजीत अपनी मर्जी का कैंडिडेट वहां देंगे। aarti rao का भी नाम कोसली से चल रहा है, तो aarti rao आती है तो लक्ष्मण यादव को पार्टी जो है टिकट नहीं दे पाएगी कोसली से दोबारा, तो aarti rao का नाम भी वहां पर जो है आप बहुत गंभीरता से लिया जा रहा है। aarti rao के अलावा जो कोसली में दूसरा नाम आप लक्ष्मण का कह सकते हैं, जो aarti rao को नहीं लड़ाएंगे। बाकी भारतीय जनता पार्टी से विक्रम ठेकेदार हैं, वो भी पूरी गंभीरता से टिकट मांग रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी के पास भी कोसली में लंबी सूची है।
सुनने में तो यही आ रहा है कि पार्टी ने कोसली से aarti rao का नाम सजेस्ट किया है राव साहब को भी कि आप वहां से लड़ाओ।
हाँ, राव साहब को सजेस्ट किया है। राव साहब उसको अपनी सीट कहते रहे हैं कि मेरी घरेलू सीट है, परंपरागत सीट है, क्योंकि जब राव लोकसभा चुनाव से पहले विधानसभा चुनाव लड़ते थे तो उस समय कोसली का जो आधा हिस्सा है वो जाटूसाना विधानसभा सीट में शामिल था। अब तो जाटूसाना सीट खत्म हो चुकी 2009 के परिसीमन होने के बाद में ना, 2009 से, लेकिन पहले राव साहब का कर्म क्षेत्र रही है ये जगह, तो इसलिए कोसली में aarti rao का वो बनता है। कोसली के अलावा अटेली में भी aarti rao की बात चल रही है, लेकिन कोसली का फैसला राव इंद्रजीत करेंगे, ये मेरा जवाब है आपको जो है।
फिर भी अगर हम एक दो नामों की बात करें तो कोसली से
एक दो नामों की बात करें तो जो मैं aarti rao का नाम ले रहा हूँ और दूसरा नाम जो है अभी थोड़ा सा जल्दबाजी होगा कहना, तो मेरा यही जवाब है, कोसली में aarti rao हो सकती है या जिसे राव चाहे, यही जवाब मान लीजिए। वो राव लक्ष्मण को चाहेंगे तो लक्ष्मण उम्मीदवार हो जाएंगे और किसी को चाहेंगे तो वो उम्मीदवार हो जाएंगे, जो राव पर निर्भर है।
और अब अगर हम कांग्रेस की बात करें कोसली में तो कांग्रेस का चेहरा कौन होगा? राव यादवेंद्र होंगे या जगदीश यादव होंगे या कोई और होगा?
कोसली से मैं कहूँगा जगदीश यादव का दावा सबसे मजबूत है, लेकिन यादवेंद्र सिंह भी अभी आउट ऑफ रेस नहीं है। यादवेंद्र सिंह को दूसरी जगह पर भी पार्टी भेज सकती है, लेकिन अभी ये बहुत जल्दबाजी होगा ऐसा कहना, हमको इंतजार करना पड़ेगा कोसली के लिए। लेकिन कोसली में दोनों मजबूत हैं, जगदीश यादव भी है और राव यादवेंद्र सिंह भी है। और अगर दोनों के बीच बहुत ही ज़्यादा जो दिक्कत आई तो फिर कोसली को लेकर के भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र सिंह हुड्डा कोई बड़ा फैसला कर सकते हैं, कोई तीसरा नया चेहरा दे सकते हैं। लेकिन मेरा पहला नाम एक ही नाम लेना हो तो मुझे जगदीश यादव, और दो नाम लेने तो जगदीश यादव और राव यादवेंद्र सिंह जो।
धन्यवाद सर, आपने हमें समय दिया। रेवाड़ी की तीनों विधानसभा सीटों पर आपने सुना कि कौन-कौन वहां से दोनों पार्टियों के संभावित उम्मीदवार हो सकते हैं। आज के लिए यहां की राजनीति पर सिर्फ इतना ही। दोबारा फिर किसी नई चर्चा के साथ हाजिर होंगे। धन्यवाद।